नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि डोल SP टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, डोल SP टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और डोल SP टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, औ और यह भी डिस्कस करेंगे कि डोल SP टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, डोल SP एक ब्रैंड नेम है, डोल SP टैबलेट के अंदर तीन दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है, डोल SP टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजीशन एसिकलोफनेक 100 mg, पेर सॉल्ट को कम करने के लिए डोल SP टैबलेट का उप्योग किया जाता है, यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वज़़ से सूल्ट आ गई है, तो डोल SP टैबलेट दर्द के साथ साथ सूल्ट को भी कम करती है, डोल SP टैबलेट का उप्योग शरीर की मासपेशियों में दर्ध होने पर, शरीर की हड्डियों वर शरीर के जोडों में दर्ध होने पर, सिरदर्ध होने पर, बुखार होने पर, दातों में दर्ध होने पर, कमर के दर्ध, कान के दर्ध और गले के दर्ध आधी कंडीशन्स मे डॉल-S-P-Tablet का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा महिलाओं में मासिक धर्म के दोरान भी दर्च से राहत पाने के लिए डॉल-S-P-Tablet का उपयोग किया जाता है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में DOL SP Tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ % व्यक्तियों में DOL SP Tablet की वजह से कुछ side effects हो सकते हैं. जैसे बदहजमी होना, पेट में दर्ध होना, पेट में जलन होना, कब्ज होना, उल्ती आना, उल्टी आने का मन होना, तवचा पर खुजली होना, तवचा पर रैशेस होना, भूब कम होना, दस्त होना और लिवर इंजाइम बढ़ सकते हैं। ज्यादा लंबे समय तक या ज्यादा डोज में डोल SP टैबलेट को लेने से किड्नी वर लिवर डैमेज हो सकते हैं। और शरील में खून की कमी हो सकती है। इसके अलावा लंबे समय तक यानी लगातार कई महीनों या कई सालों तक डोल SP टैबलेट का सेवन करने की वज़ह से पेट में ब्लीडिंग होने का, दिल का दौरा पढ़ने का और लकवा लगने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की डोल SP टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। डोल SP टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रेक्मेंडेड होता है। आपको डोल SP टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की डोल SP टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। पेट में अलसर होने पर, पेट या आंतों में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, किडनी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर डोल SP टैबलेट को लेना recommended नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डोक्तर की सला के बिना डोल SP टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को डोल SP टैबलेट को डोक्तर की सला के बिना नहीं लेना चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका डोल SP टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। झाल